परिचय। राखी, तुम इन संख्याओं को एक कोष्ठक में क्यों लिख रही हो?
ये केवल एक कोष्टक नहीं है। क्या तुम भूल गए हमारे गणित के शिक्षक ने दो दिन पहले हमें क्या सिखाया था?
अरे हाँ, आव्यूह तो क्या तुम किसी प्रश्न को हल कर रही हो?
हाँ, मैं आव्यूह के परिवर्त निकाल रही हूँ।
परिवर्त, वह क्या है?
लगता है कि तुम कक्षा में उपस्थित नहीं थे। शिक्षक ने हमें आव्यूह का परिवर्त निकालना सिखाया था।
अरे, क्या तुम बता सकती हो कि परिवर्त कैसे निकालते हैं?
हाँ, ज़रूर। आओ, मैं तुम्हें समझाती हूँ।
उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। आव्यूह का परिवर्त ज्ञात करना, परिवर्त के गुणधर्म को समझना, सम्मित तथा विषम सम्मित आव्यूह को परिभाषित करना, आव्यूह पर प्रारंभिक संक्रियाओं को जानना, प्रारंभिक संक्रियाओं द्वारा एक आव्यूह का व्युत्क्रम निकालना। आव्यूह का परिवर्त। एक वो आव्यूह है जो एक दिए गए आव्यूह की सभी पंक्तियों को स्तंभों में तथा इसके विपरीत या परिवर्तित करने से निर्मित होता है। आव्यूह ए के परिवर्त को इस प्रकार लिखा जाता है। उदाहरणार्थ, आव्यूह पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति एक, दो, तीन, दूसरी पंक्ति चार, पाँच, छह का परिवर्त बराबर है। आव्यूह पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति एक, चार, दूसरी पंक्ति दो, पाँच, तीसरी पंक्ति तीन, छह के। आव्यूह के परिवर्त के गुणधर्म। यहाँ आव्यूह के परिवर्त के निम्नलिखित गुणधर्म दिए गए हैं। परिवर्त के उदाहरण। यदि ए दिया गया है, तब सिद्ध कीजिए कि आव्यूह ए का परिवर्त गुणा ए बराबर है तत्समक आव्यूह के। ए दिया गया है, अतएव इसका परिवर्त ए डैश आव्यूह पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति cos alpha minus sine alpha, दूसरी पंक्ति साइन अल्फ़ा कॉस अल्फ़ा है। ए परिवर्त तथा ए का गुणन करके हल करने पर हमें प्राप्त होता है ए का परिवर्त ए बराबर है तत्समक आव्यूह के। इति सिद्धम।
सम्मित तथा विषम सम्मित आव्यूह। आव्यूहों के दो महत्वपूर्ण वर्ग हैं, जिन्हें परिवर्त संक्रियाओं के संदर्भ में संक्षिप्त रूप से परिभाषित किया जा सकता है। सम्मित आव्यूह। एक वास्तविक आव्यूह ए को सम्मित कहा जाता है। यदि आव्यूह ए का परिवर्त बराबर हो आव्यूह ए के। ए एक सामान्य दो गुणा दो सम्मित आव्यूह है। विषम सम्मित आव्यूह। एक वास्तविक आव्यूह ए को विषम सम्मित कहा जाता है। यदि आव्यूह ए का परिवर्त बराबर हो आव्यूह ऋण ए के। यहाँ ए एक सामान्य दो गुणा दो विषम सम्मित आव्यूह है। प्रमेय। प्रमेय एक। वास्तविक संख्याओं की प्रविष्टियों समेत किसी वर्ग आव्यूह ए के लिए ए जमा ए डैश एक सम्मित आव्यूह है तथा ए घटा ए डैश एक विषम सम्मित आव्यूह है। प्रमेय दो। किसी भी वर्ग आव्यूह को एक सम्मित तथा एक विषम सम्मित आव्यूह के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। उदाहरण, सिद्ध कीजिए कि दिया गया आव्यूह ए एक विषम सम्मित आव्यूह है। हमें ए दिया गया है, अतः ए परिवर्त निम्न है। हम देख सकते हैं कि ये घटा ए के बराबर है। अतएव ए डैश बराबर घटा ए। इस प्रकार ए एक विषम सम्मित आव्यूह है। आव्यूह पर प्रारंभिक संक्रियाएँ। रेखीय प्रणाली को हल करने अथवा व्युत्क्रम निकालने में आव्यूह के लिए प्रारंभिक संक्रियाएँ महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। उनका उपयोग अन्य गणनाओं के लिए भी किया जा सकता है। एक आव्यूह पर छह प्रकार की प्रारंभिक संक्रियाएँ अथवा रूपांतरण किए जाते हैं, जिनमें से तीन पंक्तियों तथा तीन स्तंभों पर होती हैं। हम केवल प्रारंभिक पंक्ति संक्रियाओं की चर्चा करेंगे, किंतु आप इन्हें आसानी से स्तंभों में बदल सकते हैं। प्रारंभिक पंक्ति संक्रियाएँ। दो पंक्तियों का रूपांतरण। एक अशून्य संख्या के साथ एक पंक्ति का गुणा करना। एक पंक्ति में किसी अन्य एक पंक्ति को एक संख्या से गुणा करके जोड़ना।
प्रारंभिक पंक्ति संक्रियाएँ। चलिए अब बारी बारी से इन्हें देखते हैं। दो पंक्तियों का विनिमय। प्रतीकात्मक रूप से आईवी तथा जेवी पंक्ति के विनिमय को निम्न द्वारा निरूपित किया जाता है। एक पंक्ति में अशून्य संख्या से गुणा करना। प्रतीकात्मक रूप से आईवी पंक्ति के प्रत्येक अवयव में के से गुणा को निम्न द्वारा निरूपित किया जाता है, जहाँ शून्य के बराबर नहीं है। एक पंक्ति में किसी अन्य एक पंक्ति को एक संख्या से गुणा करके जोड़ना। प्रतीकात्मक रूप से आईवी पंक्ति के अवयवों में जैवी पंक्ति के संगत अवयवों को के से गुणा करके जोड़ने को निम्न द्वारा निरूपित किया जाता है। जब इन संक्रियाओं को पंक्तियों पर निष्पादित किया जाता है, तब इन्हें प्रारंभिक पंक्ति संक्रिया कहा जाता है, तथा जब इन्हें स्तंभों पर निष्पादित किया जाता है, तब इन्हें प्रारंभिक स्तंभ संक्रिया कहा जाता है। व्युत्क्रमणीय आव्यूह। एक n गुणा n आव्यूह ए को गैर विलक्षण अथवा व्युत्क्रमणीय कहा जाता है, यदि और केवल यदि एक n गुणा n का आव्यूह b का अस्तित्व इस तरह हो कि ए बी बराबर बी ए बराबर I N, जहाँ I N एक तत्समक आव्यूह है। आव्यूह बी को ए का व्युत्क्रम आव्यूह कहा जाता है। इस उदाहरण को देखें। यहाँ ए तथा बी दिए गए हैं। हम आसानी से जान सकते हैं कि ए बी बराबर बी ए बराबर तत्समक आव्यूह। इस प्रकार ए व्युत्क्रमणीय है तथा बी उसका व्युत्क्रम है। प्रारंभिक संक्रियाओं द्वारा आव्यूह का व्युत्क्रम। आव्यूह का व्युत्क्रम ज्ञात करने का ये एक मज़ेदार तरीका है। हम पंक्तियों के साथ आसपास नज़र डालते हैं। जोड़ना, गुणा करना तथा उनका गमागमन करना। जब तक हम तत्समक आव्यूह आई के भीतर आव्यूह ए नहीं बना लेते तथा एक तत्समक आव्यूह में बदलाव करने से ये जादुई ढंग से व्युत्क्रम में बदल जाती है। प्रारंभिक पंक्ति संक्रियाएँ साधारण संक्रियाएँ हैं, जैसे पंक्तियों को जोड़ना, गुणा करना तथा गमागमन करना। आइए हम अगली स्क्रीन में एक उदाहरण के माध्यम से इसे समझते हैं।
उदाहरण, ए का व्युत्क्रम ज्ञात कीजिए। हम आव्यूह ए से शुरू करते हैं और इसे एक तत्समक आव्यूह आई के साथ इसके आगे लिखते हैं। ये संवर्धित आव्यूह कहलाती है। अब हम ए यानी बाईं तरफ़ के आव्यूह को तत्समक आव्यूह में बदलने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करते हैं तथा इस पर हर संक्रिया को लगाकर अवयवों को चढ़ाकर दाया पक्ष बनाते हैं। किंतु हम केवल प्रारंभिक पंक्ति संक्रियाएँ ही कर सकते हैं तथा हमें ये पूरी पंक्ति के साथ करना होगा। आव्यूह आई के बाद आव्यूह ए से शुरू करते हैं। इस उदाहरण में हमारा पहला कदम पंक्ति दो में पंक्ति एक को जोड़ना है। फिर पंक्ति एक में पाँच से भाग दें। तत्पश्चात प्रथम पंक्ति का दो गुना लें तथा द्वितीय पंक्ति से इसे घटाएँ। घटा एक बटे दो से द्वितीय पंक्ति को गुणा करें। अब द्वितीय और तृतीय पंक्ति को गमागमन यानी आपस में बदलें। अंततः तृतीय पंक्ति को द्वितीय पंक्ति से घटाएँ और हम पूर्ण कर चुके हैं। उदाहरण, x ज्ञात कीजिए यदि निम्न आव्यूह दिया गया है। अब गणना करके हल करने पर हमें प्राप्त होता है x बराबर प्लस माइनस चार वर्गमूल तीन। उदाहरण, दिए गए आव्यूह का व्युत्क्रम ज्ञात कीजिए। माना कि a दिया गया आव्यूह है। हम जानते हैं कि a को ai के रूप में भी लिखा जा सकता है। अब गणना करके हल करने पर हमें प्राप्त होता है। इस समीकरण में बाईं तरफ़ हम देख सकते हैं कि आव्यूह की प्रथम पंक्ति के सभी अवयव शून्य हैं। अतएव ए के व्युत्क्रम का अस्तित्व नहीं है। क्या आप जानते हैं? एक आयताकार आव्यूह व्युत्क्रम आव्यूह के अभिभूत नहीं होता है, क्योंकि गुणन बी ए तथा ए बी को परिभाषित तथा समान करने के लिए यह आवश्यक है कि आव्यूहों ए तथा बी समान कोटि के वर्ग आव्यूह हों। यदि आव्यूह बी आव्यूह ए का व्युत्क्रम है, तब आव्यूह ए भी आव्यूह बी का व्युत्क्रम होगी। व्युत्क्रम आव्यूह की अद्वितीयता, एक वर्ग आव्यूह का व्युत्क्रम यदि अस्तित्व में हो तो वो अद्वितीय होता है। यदि ए तथा बी समान कोटि की व्युत्क्रमणीय आव्यूह हैं, तब ए बी का व्युत्क्रम बराबर होगा बी के व्युत्क्रम गुणा ए के व्युत्क्रम के।
सारांश, आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। यदि a बराबर ए आई जे एम गुणा एन है, तब ए डैश अथवा ए का परिवर्त बराबर ए जे I N गुणा एम। यहाँ आव्यूह के परिवर्त के निम्नलिखित गुणधर्म दिए गए हैं। आव्यूह ए एक सममित आव्यूह है, यदि ए डैश बराबर ए हो। आव्यूह ए एक विषम सममित आव्यूह है, यदि ए डैश बराबर घटा ए हो। किसी वर्ग आव्यूह को एक सममित तथा एक विषम सममित आव्यूह के योगफल के रूप में निरूपित किया जा सकता है। एक आव्यूह की प्रारंभिक संक्रियाएँ इस प्रकार हैं। यदि ए और बी दो वर्ग आव्यूह इस तरह से हैं कि ए बी बराबर बी ए बराबर आई, तब आव्यूह बी आव्यूह ए का व्युत्क्रम होती है तथा ए व्युत्क्रम द्वारा निरूपित किया जाता है तथा आव्यूह ए आव्यूह बी का व्युत्क्रम होती है। एक वर्ग आव्यूह का व्युत्क्रम अद्वितीय होता है यदि अस्तित्व में हो तो।